जानकारी के अनुसार दोनों बच्ची नदी किनारे घास काटने गई थी जाने के लिए चर्चा का भिसा बना हुआ है बैरा-पंचायत के मुख्या-ब्रज कि-सूर्यादववा बरही पंचायत के मुख्या जामुन चौधरी ने पहुचकर परिवार के लोगों को हर संभब मदद का भरोसा दिया साथी सरकार के द्वारा मिलने बाले आर्थिक मदद को लेकर सहयोग तरने का अश्वा सब लिया वही पुलिस ने सब को कब ये मिलेकर पोश्माटम के लिए सदर अस्पताल मधवनी भेज दिया है करने के लिए फिसल जाने के करम में इनकी जो है नदी में डूबने से मौत हो गई है हम तुरन परसासन को सुचना किये परसासन के द्वारा स्टी आरफ की टीम की भी वेवास्था की गई थी लेकिन हम तमाम गरामिनों के सहयोग से पूरे मकसद करने के बाद करीव एक लास हमको 7 बजे मिला और एक लास 9 बजे मिला इसके बाद में हम लोग यहाँ पर लास लाये हैं और हम अपने प्रसासन पुलिस प्रसासन से मांग करता है कि इस निर्धन परिवार को जो उचित मुवजा होती है उसको अविलंभ देने का किरपा करे हम लोग प्रसासन के संपर्क में है तो हमें उमीद है जो आपदा विभाग से जो भी रासी मिलेगी इस निर्धन परिवार को मिलेगी मेरा नाम हुआ जामुन चौधरी मुखिया पर्तिनी धी बढ़ी घांसकर में गई थी और वहीं धार में जो बचराजा नदी है वहीं पर जो से इनकी दूब के मिर्टु हो गई लेकिन लगातार गरामिनों के सहयोग से तलास की जाने के बाद और अभी यह दो उनों बच्ची की लास मिली है और लगातार हम लोग प्रियास प्रसासन से प्रियास रत थे प्रसासन का भी सहयोग रहा और अभी इनका मिलता है वो तो मिले ही लेकिन जो भी समाजिक लोग हैं जो भी समाजिक कार्ज करता है या समाज से जुरे लोग हैं उनसे भी आग्रह है कि जरूर इस परिवार से मिले और इस परिवार को आर्थिक मदद करने का सहयोग करें किस तरह से आपको सरकार द्वारा इन लोग को सरकार देती है चार लाख रुपिया तो पोस्ट माटम के बाद मिलता है तो परिवार के लोगों को हमने बरी ही मान और मनोबल किया गया सारे लोग तैयार हुए हैं अभी और अभी हम लोग पोस्ट माटम के लिए चल दिये हैं पोस्ट माटम के बाद सरकार द्वार जो आप अतकालिन मिलती है अकासमी तो वो चार लाख रुपिया की मौपजा की माज करते हैं इसके अलावा जो भी सरकार द्वारा रासी मिर्गत होगी उसको अभिलम से अभिलम इस परिवार को दिया जाए पेंचायत के भी मत से समानित मुखिया पर तीनी दीजिए हैं जो अभी ततकाल कभी रहां तो स्थी योजना और जो भी लाव है वह अब लंब इनको दिया जाएगा ले लिजे जाए आप हमारे मदूबनी न्यूस को फेज़ूक पे देख रहे हैं तो पेच को लाइक करें यूटूब से देख रहे हैं और शौच के साथ निरंतर खून बैता है क्या बल्द्या के समय आपको भयंकर चलच और सुईया सी चुप दी हैं और दर्द असेनिया हो गया है यानि आपको क्या लेपा बीमारी बवासीर है पैखाना रास्ता के किसी तरह की समस्या जैसे कप्ज बावासीर भगंदर या स के समय मांस बाहर निकलना गुदा मार्ग से खून मबाद या पानी आना गुदा मार्ग में जलन खुजली या दर्द होना गुदा मार्ग के आसपास गाठ फफोला भगंदर जैसे बीमारी का ओप्रेशन कराने के बाद भी जदी परेशान है तो सत परतिशत जर्च चुट डाटुम्मधुवनी